वेलकम बैक टू एसे केट्वी दोस्तों मेरा नाव है सागर गुपता और सबसे पहले तो आप सब लोगों के लिए मुझे बहुत कुछी हो रही है कि आप सबके बहुत सारे मैसेज़ी साइड जिसमें आप लोगों ने बताया कि आपके असाइमेंट्स को बनाने में बहुत ह कम्प्लीट कर लिए आप सबको बहुत बहुत कॉंग्रेट्स अच्छा लगा आप लोगों से सुनकर आप लोगों के मैसेज़ीस पढ़कर के आप अपने असाइमेंट्स कम्प्लीट कर पाए मुझे अच्छा पील हो रहा है कि मैं आपके किसी गाम आ रहा हूं थैंक्यू स मुख सबको अब यहां पर मैं बात करने वाला हूं उन स्टूदेंस के लिए जो अपने असाइमेंट्स यह बना नहीं ह्या हैं दूसरे वो स्टूदेंस धो बनातो लिए आपके assignment submission की last date extend हो चुकी है दोस्तों जी हाँ आप लोगों को 4 दिन extra मिले हैं जो assignment आपको 11 तारीक को upload करने थे अब वो assignment आपको 15 जुलाई तक upload करने है आपको 4 दिन extra मिल चुकी है जी हाँ दोस्तों मैं आपको अभी date sheet दिखाता हूँ स्क्रीन पर आपके सामने आएगी तो जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आपके लिए आया है important notice और इसमें आपको clearly बताए गया है कि आप लोगों के लिए 4 दिन extend कर दे गए हैं और कुछ students के लिए 2 दिन extend किये गए हैं तो यहाँ पर मैं clearly आपको दिखाता हूँ जो यहाँ पर first year के student है BA program के, BICOM program के BA honors के, BA English honors के Political Science honors और BICOM honors आप सबकी जो last date थी वो 11 तारीक थी 11 तारीक को आपको upload करना था अब आप देख पा रहे हैं कि आपको जो last date मिल रही है वो 15 जुलाई हो गई है यानि कि 4 दिन आपको extra मिल चुके है उसके बाद अब second year के देख सकते हैं second year में यहाँ पर आपको जो BA program BICOM, BA honors और यहाँ पर BA honors political science BICOM honors, second year के जो students है उन लोगों के लिए जो अलगलग date थी जैसे 8 तारीक, 12 तारीक, 10 तारीक आप लोगों के लिए भी date extend कर दी है जिसकी date 8 है उसको 12 कर दिया जिसकी बाद है उसको 16 कर दिया जिसकी date 10 तारीक की उसको 14 कर दिया तो इस तरीके से आपके date extend हो चुकी है जो BICOM second year honors के student है उनको 2 तिन extra मिले है आपकी जो last submission date थी वो 18 तारीक थी जो कि अब 20 हो गई है इसी तरीके से मैं आपके आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ दोस्तों अब जो आपको uploading करने में problem आ रही थी I hope अब वो problem आपकी नहीं होगी देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है आपको कि अब आपको एक specific time दे दिया गया है कि आपको अपना assignment किस time duration में और किस दिन upload करना है देखो यहाँ पर जो BA program second year के student है BA honors, English honors वाले BA political science honors तो यहाँ पर यह जो students है इनको 10 July को यहाँ पर 10 July से इनको time दिया गया है कि आप 2 बज़े से लेकर रात को 8 बज़े तक आप अपना assignment upload करें ठीक है दोस्तों यहाँ पर clearly आपको दिया गया है तो आप इस time पर अगर अपना assignment upload करेंगे तो यहाँ पर आपको uploading में problem बिल्कुल नहीं आएगी ऐसा due का कहना है बाकी देखेंगे लेकिन इतना भी हो रहा है तो बहुत हो रहा है उसके बाद यहाँ पर हम और देखेंगे तो अलग़ अलग़ timing है फिर बात करते हैं BA program first and second semester become first and second semester तो यहाँ पर आपको जो timing दी गई है वो सुबह चे बज़े से दोपहर के दो बज़े तक तो इस time duration में जब आप अपना assignment upload करेंगे तो वो हो जाएगा फिर यहाँ पर 11 तारीक के लिए दिया गया है इसी तरीके से 12 तारीक के लिए दिया गया है 13 तारीक के लिए दिया गया है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आप लोगों के लिए uploading time 14 तारीक, 15 तारीक और यह 16 तारीक और end में ये 17 तारी तो इस तरीके से आपको आपका assignment upload करने का पूरा का पूरा process आपको दे दिया गया है, इसका link मैं आपको description में दे देता हूँ, वहाँ से आप ये download कर लेना तो आपको आसानी से मिल जाएगा, दोस्तों मुझे उमेद है कि ये extended date देखकर आपकी जान में जान आ गए होगी मुझे भी अच्छा लगा, आप लोगों के बहुत सारे comment आ रहे थे बहुत सारे messages आ रहे थे, sir upload नहीं हो रहा है, क्या date extend होगी नहीं होगी, finally date extend हो चुकी है, अब आप बिलकुल मत घबराना, panic मत करना अराम से अपना assignment प्रिपेर करो अभी तक नहीं किया है, किसी subject कर नहीं हो पाया है, आप मुझे comment box में बता दो, मैं उसका solution आपको दूँगा जिहां दोस्तो, मैंने जिन subject को देने के लिए आप लोगो कमेंटमेंट की थी, वो commitment मैंने पूरी की वो सारे subject जिनको मैं देना आपको चाहता था वो सारे subject मैंने आपको दिये और भी extra subject आपको दिये आपको जिसमें subject पर problem है, अभी तर complete नहीं हुआ है, आप मुझे comment box में बताइए, मैं उसका solution निकालेगी पूरी पूरी गोशिस करूँगा जहां तक मुझे से बन पड़ेगा मैं आपके लिए पूरी गोशिस जरूर करूँगा और आप तक वो assignment का solution जरूर पहुचाऊंगा, दोस्तों उमीद करता हूँ कि वीडियो से आपको बहुत पाइदा हुआ होगा बहुत informative रही होगी तो इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखे सपोर्ट बनाए रखे, बिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, thank you so much and bye bye